नमस्कार साथियों, आज सांचौर विधानसभा क्षेत्र में योगी आदित्यनाथ के आने पर आज का जो कार्यक्रम देवजी एम पटेल ने रखा, सांचौर में जन सैलाब का उमावड़ा हजारों की संख्या में रहा और आप देख सकते हो जेसीबी से स्वागत किया गया। लोगों में जेसीबी की बात रखी गई, जेसीबी बुलडोजर बाबा के नाम से योगी महाराज सांचौर में आए और हजारों लोगों को है संबोधित किया। ऐसे में इस बार जो सांचौर विधानसभा क्षेत्र में है, इस बार बीजेपी भारी पड़ सकती है या फिर इस बार कौन बाजी मार सकता है। दोस्तों तमाम भीड़ आप देख के पता कर सकोगे कि इस बार जो लोग हैं वो आप देख सक, देख सकते हो, ये लोग जो दौड़ रहे हैं ये योगी बाबा को एक बार देखने के लिए दौड़ रहे हैं, यानी कि उसके तमाम आज सांचौर विधानसभा में हजारों लोगों की जनसंख्या का एक जन सैलाब उमड़ा और उसमें जो योगी आदित्यनाथ ने संबोधित किया, बताए योगी बाबा ने कि अपने भारत में जो बीजेपी से प्रचंड इस बार किस प्रकार की जो लहर है उससे संबंधित की जानकारी और यहाँ पे नर्मदा से संबंधित बहुत सारी है वो जानकारी दी और आने वाले विधानसभा क्षेत्र में कि यहाँ से जब बीजेपी है वो जीत के जाएगी तो तमाम बातों को लेकर लोगों को किया संबोधित। ऐसे में आप देख सकते हो बाबा के दर्शन पाने के लिए लोग किस प्रकार से एक भगदड़ के रूप में दौड़ रहे हैं, यानी उनको देखने में उनको एक बार एक रूबरू दर्शन हो जाए। इस प्रकार से इस जनता का जो आज का सांचौर विधानसभा में जो प्यार रहा वो एक अनोखा प्यार रहा। आप देख सकते हो तमाम जो लोग हैं इस प्रचंड जो इस पंडाल के अंदर जो कि इस सैकड़ों बीघों के अंदर जो ये पंडाल है वो पूरा पूरा जन सैलाब से है वो भर गया है। आप देख सकते हो ये सांचौर विधानसभा का प्यार है, ये सांचौर की जनता का प्यार है, ये सांचौर के बीजेपी की लहर का क्या यह है। इस प्रकार से आप बात मान सकते हो कि इस प्रकार इस प्रकार जो सांचौर में जो ये आज का जो है जन सैलाब पहली बार देखने को मिला। क्या ये सांचौर विधानसभा क्षेत्र में जनता का प्यार इस प्रकार से जो पहली बार देखने को मिला, क्योंकि बाबा योगी योगी आदित्यनाथ जो सांचौर विधानसभा में है इस बार पहली बार आए और मात्र दो घंटे के बाद संबोधित करके और वापस अपने है जो हेलीकॉप्टर से वापस रवाना हो गए। ऐसे में जो लोग हैं जन सैलाब हजारों की संख्या में जो आज का जन सैलाब वो उमड़ा और वो बाबा को पाने के लिए आप देख सकते हो लोग हैं खुश नजर आ रहे हैं। इस बार बुलडोजर बाबा सांचौर विधानसभा क्षेत्र में लोगों को संबोधित करके और देवजी एम पटेल को जिताने की बात कही और सांचौर में बीजेपी लाने की बात कही। आप देख सकते हो ये तमाम भीड़ और यहाँ पे सांचौर विधानसभा क्षेत्र में जो इस प्रकार से पहली बार जो बाबा योगी योगी आदित्यनाथ आए और उसके बाद में जो आपकी सांचौर की जो जितनी जनता थी वो पूरी भीड़ में और उसके बाद में ट्रैफिक लगभग तीन घंटे तक जाम रह गया। सैकड़ों गाड़ियों की कतार धानेरा से बात करें और उधर से बात करें तो ठेठ बाड़मेर तक जो है आवागमन के बाद में पता चला कि यहाँ पे कोई एक बड़ा नेता आया है और नेता आने के बाद में जो आज की ये जो भीड़ है सामने आई है। बहुत सारे दूर दराज से लोग आते हैं। एन एस अड़सठ जो रोड है वो उधर गुजरात से और उधर से आप बात करें तो बाड़मेर की ओर जाती है, जो कि सांचौर क्षेत्र से गुजर के जाती है। और वो रोड पूरी वाहनों से एक कतार में आने और जाने का जो रास्ता है वो बिल्कुल अवरुद्ध हो गया था, ट्रैफिक से जाम हो गया था, क्योंकि यहाँ पे पहली बार जो बाबा है वो आए थे और बाबा आने के बाद में जो लोग हैं वो उत्साह से भरपूर हो गए और बाबा ने बड़े आराम से संबोधित किया। तो तमाम हुंकारों के साथ में हज़ारों लोग एक बार वो उसकी आवाज़ में मिल गए और उसके बाद में जो लोग हैं एक बार बाबा का दर्शन पाने के लिए रूबरू हो गए। दोस्तों, सांचौर विधानसभा क्षेत्र में बीजेपी की बात करें तो देवजी एम पटेल है और कांग्रेस से बात करें तो सुखराम बिश्नोई है। ऐसे में इस बार थोड़ा मामला है वो टक्कर का लग रहा है, आमना सामना लग रहा है। आपको पता ही होगा कि जो बीजेपी के टिकट से लेके काफ़ी बीच में जो तनाव रहा था, लेकिन आज जो है इस भीड़ को देख के ऐसा लगता है कि बीजेपी की टिकट को एक बार पुनः उनकी जो उमंग है वो भर आई है, क्योंकि देवजी एम पटेल ने बहुत सारे जगह पे जो अपनी अपनी बातें रखी, लेकिन जो ये पहली बार जो ऐसी बात रखी जिसमें हज़ारों लोग हैं, जन सैलाब आपको देखने को मिला। और दोस्तों, बीजेपी से देवजी एम पटेल गांव-गांव जाके जो अपना कार्यक्रम है वो रख रहे हैं, जिसमें जो लोग हैं सैकड़ों दिनों दिन है वो जुड़ रहे हैं। और ऐसे में आपको बता दें कि सुखराम बिश्नोई का भी कार्यक्रम में एक टक्कर का माहौल इस बार लग रहा है। सांचौर विधानसभा क्षेत्र में जितने भी गांव लगते हैं और उसमें दिनों दिन एक एक दिन में दस दस बीस बीस पंद्रह पंद्रह कम से कम गांव में जाके और लोगों से अलग अलग मिल रहे हैं। ऐसे में इस बार सांचौर विधानसभा क्षेत्र में एक बार माहौल है वो पुनः भारी हो सकता है और एक बार माहौल प्रचंड रूप से त्रिकोणीय या आप मान सकते हो इस बार बीजेपी और कांग्रेस का आमना सामना हो सकता है। क्या कहोगे आप इस वीडियो को देखने के बाद में? क्या सांचौर विधानसभा क्षेत्र में योगी आदित्यनाथ आने के बाद में देवजी एम पटेल को एक बार फिर से बेनिफिट मिलता है या फिर क्या होता है? बढ़ते एक नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।